एक प्रो मुबाइल गेमर के लिए क्या कैतीज है जरूरी है एक अच्छा फोकस कंसंट्रेशिन एक अच्छा उसका कुईक रिफलेक्स तो यहां पर वो सभी तीज आपको मिलने वाली है क्योंकि हमारे साथ है गेमिंग की दुरिया के चार धुरंदर खेलने वाले है पब जी मुबाइल और रेजमी नोट एट प्रो फार्ट हमारे ये चार खिलाडी एक एक करके बैठने वाले है होट सीट वर और खेलने के लिए कंडिशन्स क्या होगी ये तै करेगा ये स्पिनिंग वील और कंडिशन आई है दपाइरेट यानिकी एक आख के साथ खेलना होगा और नहीं और नहीं बच गए परफेक्ट कंडिशन्स अनकमफर्टेबल सिटिंग अब जिस सीट पर बैठेंगे देखते हैं कैसे वह आपके लिए अनकमफर्टेबल बनाई जाती है और गवर्ड कंट्रोल्स देखिए हर घिलाडी के अपने कस्टुमाइस कंट्रोल होते है पर इस सेचुवेशन में अंकिता सी को उनके मन मुताबिक कंट्रोल्स नहीं मिलेंगे अब उनके कंट्रोल फिक्स करते हैं तो हाइडरा आपको दा पाइरेट्स कंडिशन मिली है पर आपने क्या सोचा इतना असान गेमशो होगा अभी तो डिस्ट्राक्शन मिलना बाकी है आपको अब मेरे दोस्तो तो गभाई ये डिस्ट्राक्शन मिल इस अल बबली तरिंट इन 3 2 1 जब दो भाई देख एक दो किल ने ने दे भाई थंड़ा लग रहा एक तंदा लग रहा है अबरा मरा इस बाई बाई आपको अबरार गार यह क्या कर रहा है ओ स्लाइड मार र इस अब आपको यह कान में तो बस करो ओ अल्डेट ना आपको पांच किल तो इस वाग अलफा क्लैशर सबसे पॉफेक्ट जोन में चल रहा है क्योंकि उनकी कंडीशन जो आई थी वह पॉफेक्ट कंडीशन आई थी तो गमाऊ भी लिया तो अब आदमी बिल्कुल किनारे में बचा है I'm an artist artistic way से इनको distract करना पड़ेगा अलग-अलग music instruments से चालो होगे चलो भॉफो के साथ शुरुबात करेंगे एक किल मिल गया इसको मारा मैं इसकेट मारा है बस कर भाई क्या मुह पे आजा तुम अरे दम्री वाले बेस में घुसके मारना लाउड नहीं है भाई म मार रहा होता है न सब करना होता है गरीब दस की लोग हैं वहारो मुझे मारो और तुमने कौन को बैंड वजा तो हमारे शो की गुला वो फिर से आ गई है आपको पहले condition मिली थी awkward controls और अभी देखते हैं क्या distraction मिलेगा आपको ऑज नो distraction यानी की हमारे बच्ची फिर से लक्खी निकल गई क्या है यह अगे कशन का लिख न ये तो कूद ना है अरे जुपार के बाठेंगा है अरे मुढ़ने का लिख में शाखी ते नीदाु में ये जो और इसने हां पीज़ना है एक शाखी है जो स्कूदे जाए अरे ये तो फूदे जाए वो देख दूपा है, कितमे किर दूपा है? 8 किल मेरे टीगे और 3 असिस यह पहले से बिचारा सही से बैठ नहीं सकता क्योंकि इसको कंडीशन मिली थी अनकम्फोरटेबल सिटिंग पर अभी क्या डिस्ट्राक्षिन मिलेगा आपको आएए देखते हैं लाइटनेंग चालू को अंदो याँ भाई तुम लों से गरम लगना मेरे को वह भाई ने कलर ब्लाइंड होगा कस्टम जवागा नहीं दिकरा मेरे को कुमारे टीममेट का मेरे गरीबो ऐसे ही बस बरकरार रख हाँ धालू हो चालू हो चालू मर ना मर ना मत मर कितने इसको भाई तो मैं आप सभी से जानना चाहता हूं कि कैसा रहा आपका एक्सपिरियंस मेरा कंडिशन था कि इतने सारे सांड बजा रहे थे लोग भूबों अगरा कर रहे तो मेरा तो पुरा हेड़क हो गया स्टार्ट यह मेरे तो पिछही कुछ लगा दिया गया था और पुट से आखों के अखों के फ्लाश ब्रदर आपकी डिस्प्ले बहुत सारे बबल सारे थे तो मैं आपसे जानना चाहता हूं कि Redmi Note 8 Pro की जो डिस्प्ले है वो कैसी है डिस्प्ले काफी बीटिफुल है बट पानी के जाए से जो इंटर्फरेंस होता है बट बहुत काम था कंपेर्ड तो अधर दिस्प्ले अगे आपको इस मोबाइल का प्रोसेसर कैसा लगा इसका Mediatek Helio G90T processor अधिंक इसके लिए से गेम बिल्कुल भी लाग नहीं थी आविक से इस रिली गुल हम लोग मिहां पर और फो दू फाया शूट कर रहा है और कंटिनूसली गेम चालो था इसके नदर वित रिकॉर्डिंग तो अच्छा long lasting battery performance तो अब वक्त आ गया है जानने का कि आखिर कौन है विनर विस्ट विनर Alpha Clash तो हमारे पास clear विनर है जिसका नाम है Alpha Clash कुछ कहना चाहेंगे जीत पे हम यही कहना चाहेंगे कि बहुत दिनों बाद अपने दोस्तों से मिले हम और काफी सारी irritating challenges करी और फोन में PUBG खेलके सभी दोस्तों के साथ बहुत मज़ा है तो कुल मिला के आप एक बात समझ लीजे कि जो Redmi Note 8 Pro Mobile है वो perfect gaming experience देता है आप भी इस difference को महसूस कर सकते है और लेकर आ सकते है Redmi Note 8 Pro बाकी, बाबाए, लव यू Richie, signing out